हमारी सरकार किसानों के कल्याण के लिए, खासकर छोटे किसानों के कल्याण के लिए, देश के क्रसी जगत के हित्में, देश के हित्में, गाउं गरीब के उज्वल भविश्य के लिए, पूरी सत्य निष्ठा से, किसानों के प्रती पूर्ण समर्प्रभाव से नेक नियत से ये कानून लेकर आई थी लेकिन इतनी पवित्र बात पूर्ण रुप्षे शुद्ध किसानों के हितकी बात हम अपने प्रयासों के बावजूद कुछ किसानों को समझान नहीं पाए बले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोध कर रहा था लेकिन फिर भी ये हमारे लिए महत्वपूर्ण था क्रिश्य अर्थसाच्रियों ने वैग्याकिनिकों ने प्रगतिश्य किसानों ने भी उन्हें कुछी कानूनों के महत्वपूर्ण को समझान का भड़पूर्ण प्रयास भी किया हम पूरी विरम्रता से खूले मन से उन्हें समझाते रहें अनेक माध्यों से व्यक्तिगत और समुरिक बाचित भी लगातार होती रही है हमने किसानों की बातों को उनके तर्ग को समझने में भी कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ी कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतरास था सरकार उन्हें बदने के लिए यह भी तैयार हो गई दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पेंट करने का भी प्रस्ताव दिया इसी दोरा यह विशय मानिये सर्वोच नहाले के पास भी चला गया यह साल ही बातें देश के सामने हैं इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा साथ को मैं आज देश वास्यों से क्षमा मांगते हुए सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूं कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकाश जेसा सत्या कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए आज गुरु नानक देव जी का पवित्र प्रकाश पर्व है यह समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को यह बताने आया हूं कि हमने तीन कुरुशी कानुनों को वापस लेने का रिपील करने का निर्ड़ लिया है इस महिने के अंत्म में शुरू होने जा रहे है समस्त सत्र में इसी महिने में हम तीनों कुरुशी कानुनों को रिपील करने की समिर्धानिक प्रक्रिया को पूरा कर देंगे साथियो मैं आज अपने सभी आनुरन रख किसान साथियों से आगर कर रहा हूं आज गुरु परब का पवित्र दीन है अब आप अपने अपने घर लोटे अपने खेत में लोटे अपने परिवार के बीच लोटे आए एक नई शुरुआ करते हैं